Hello friends, स्वागत है आपको मेरे चानल में फिर से एक बार मैं हूआ कि वही अंजली तेरे चहरे को कभी भुला नहीं सकता, तेरे यादो को कभी दबा नहीं सकता आखिर में मेरी जान चली जाएगी, मगर दिल में किसी और को बसा नहीं सकता जिहां आपने सही सुना हम आज के राशी फल की बारे में जानेंगे सबसे पहले आज जो है जिनका बर्टे है या फिर मारी जणिवर्सरी है उनको मेरी तरों से बढ़ाई हो तो चलिए शिरू करते हैं दर्द गम डर जो भी है बस तेरी अंदर है खुद के बनाए पिंजरे से निकल कर देख तू भी एक सिकंदर है पीठ हमेशा मजबूद रखनी चाहिए क्योंकि शाबाशी और धोका दोनों पीछे से ही मिलते हैं लाखों ठोकरों के बाद भी संबलता रहूँगा गिर कर फिर से उठूँगा और चलता रहूँगा क्यों आसमा देखता है यूँ जमीन पर बैट कर क्यों आसमा देखता है पंकों को खोल जमाना सिर्फ उड़ान देखता है मेरे ये बात हमेशा याद रखीगा कि सपनों को पाने के लिए समझदार नहीं बलकि पागल बनना पड़ता है तो चलिए बात कर लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आज आपके लिए शुब रंग यानि की लगी कलर रहने वाला है हलका हरा यहीं लाइट खरीण और शुब आमक रहने वाला है दो स्टार कहें रहे हैं कि आपको उधार पैसा लिनी और दिनी दोनों ही मामलों से बचना बड़े या वरनना नुक्सान हून सकता है अगर आप वित्तिय मामलों में लापरवाहि रखेंगी तो संभव है कि आपको काफी नुक्सान उठाना पड़े साथे साथ कुछ लोगों से आपकी जो relation है वो भी खराब हो सकते है specially business और job में इस कारण जो है आपको थोड़ा सावधानी बरतनी होगी आपकी राशी के स्वामी जो बुद्ध है आपकी राशी में विराजित होकर आपको बहुत ही practical बना रहे हैं आज इस समय जो है दोसरों से help लेने की अपक्षा अपनी कार्य प्रणानी पल विश्रास रखें यानि खुद के होसले पर hard working पर विश्रास रखें और अपनी शमताओं का आप भरपूर मात्रा में उप्योग कर सकते हैं कभी कभी खरीदारी आदी में अनवश्यक खर्च हो जाएगा आज के दिन हो सकता है कि आप अपने दिखावे की प्रवरित्ती की कारण बीना सोचे समझे फिजोल खर्ची कर दें और बाद में जरूरत आने पर पश्ताना पड़े इसलिए जेव देखकर ही सब कुछ यह वन्ना आने वाले दिनों में आपको काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है वही आज आगे बढ़ते हैं तो बात करते हैं कि व्यस्तता के बारे में अज आपको काफी व्यस्तता से गुजरना पड़ेगा आपको एक समय में कई काम भी करने पड़ सकते हैं या आप काफ भी हो सकते हैं इसलिए आपको आज मानसिक रूप से तयार रहना होगा आपके पार्डनर्स या फिर बॉस आपके काम के तरीकों से काफी संतुष्ट और खुश हो सकते हैं या आपके अच्छे भविश्य की और इशारा कर रहा है आपके राशे के जो स्वामी चंद्रमा है आ आपके लिए लाग दायक परिसितियां आज बनाकर हुए हैं परिसितियां वश कारियों में आ रही दिक्कतों में अब कुछ आपको रहत मिल सकती है कोई पॉलिसी वगेरा भी मैच्योर होने से भी आर्थिक सितियां आपकी मजबूत रहेगे सिरफ अपनी मनमर्जी ना करक कि दूसरों की बातों पर भी आपको ध्यान देना होगा यह बहुत ही जादा इंपॉर्टन है आज की दिन किसे बात पर जादा अड़ जाने से कुछ फैसले उलट सकते हैं देखिए मनमानी मत कीजिए दूसरों की भी जरा आज सुनेगा वनना आज आज आप से काफिर का मत भेत को टाला भी बैचर रहेगा अगर हो सके तो आज किसी से भी वाद विवाद मत कीजिए लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने रिलेशन खराब कर सकते हैं और इसकी वज़ए से आने मले दिनों में इसका रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है जो कि बह हाई में फोकस नहीं रहेगा इसलिए आपको अपनी पढ़ाई की और फोकस करने के लिए तयार रहना होगा वरना आने वाले दिनों में नुक्साम ठाना पड़ सकता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के विविसाय याने बिजनस और करर के बारे में कि क्या कहता है अज आप अपने बिजनस पर पूरा ध्यान दे रहे हैं ये बहुत अच्छी बात है लेकिन किसे अधीनस्त करमचारी की वजह से कारे की गती आपकी धीमी पड़ सकती है कोई नुकसान भी होने की संभावना बन नहीं है बैतर तो यही होगा कि सारा काम आप अपन अच्छी बढ़िया है दोस्तों को पैसे उधार देने का समय अच्छा नहीं है क्योंकि आप इसे वापिस पाने में सक्षम नहीं हो सकते हैं यानिकि अगर आप अपने फ्रेंड्स को पैसे दे देते हैं तो जब आपको चाहिए होंगे तो आपको वापिस लेने में बहुत मुश्किलें आ सकती है इसलिए सो समझकर ही आज आप अपने फ्रेंड्स को पैसे दीजीगा शेर आदी जैसे कारों में फायदा हो सकता है अगर आपने इंवेस्टमेंट किया है तू सिरकारे कामों में किसी प्रकार की रुकावती भी आ सकती है लेकिन परिशान होने के आपक फिर अपके लिए बैठर रिजल्ट देखने को मिलेंगे आपके वरिष्टों मैं आपके बहुत मंग रहेगी आप को सही कोशल है इसका आपको भरपूरी मातरा में प्योक करना होगा अपना जो चीजिए हैं जो आप में हुनन है वू आपको दिखाना पड़ेगा ताकि ल करते हैं आज की लव लाइफ के वारे में तो अज लव लाइफ कहती है कि प्रेम से रिलेटिड रिष्टों को मजबूत करने में आपकी इंपोर्टन जो भूमिका बनी रहेगी और स्थिती जो है उलास पूर्ण रहेगी यनि खुशी का महल बना रहेगा परिवार में भी सु आपकी हर बात सुनेगा अगर आप शात रहते हैं तो इसके साथ ही पती पत्री में आपस में किसी बात को लेकर बहें सुमासे की सितियां आप में जी कुछ लोगों की बनी हुई है आविवाहित लोगों के लिए आज दोस्तों के साथ मौज मस्ती करने का दिन हो सकता है आई जा सकती हैं बाहर अपने साथ ही को कुछ ऐसा गिफ्ट दीजिए जो रहें पसंद हो विस रिष्टी को काम करने के लिए आपकी द्वारा कि ये गई परियासु की सिरहना करते हैं चले अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की हेल्थ के बारे में तो आज हेल् और बुखार जैसी समस्याएं आज आप महसूस कर सकते हैं ला परवाही मत कीजिएगा बलकि प्रॉपर इलाज करें घर में ही अगर इलाज करते हैं तो जादा पैचर रहेगा वही आज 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 मेंसे कुछ लोग भारी संगीत सुनने से बच्णा होगा वरना आपको सिरदर्द या फिर माइगरन के पेन हो सकती हैं जिससे आज मानसिक सेतिया बिगड़ सकती हैं और नीद के भी कमी हो सकती है आप मेंसे कुछ लोग जो हैं बहुत अदिक सोचना आप में कुछ नेगिटिव रिविची विजार जो हैं उत्पन कर सकता है इसलिए अपनी भावनाओं पर आज आपको काबू भी रखना पड़ेगा अपने काम को जादा मात्रा में मत कीजिएगा आपको कमर या फिर पीट में समस्याएं पैदा हो सकती है जितना हो सके उत्तना काम कीजिए फ़र न जो है आपको कहीं दिक्कत आ सकती है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की विशेश उबाई के बारे में सबसे पहले तो आज उपाय में आपको उत्तर पूरव की और मुख करकर सोना चाहिए और साथ ये साथ में एक जो तांबी का बरतन है उसके बीच में आप पानी भरकर अपने सिरहाने के पास लेकर सू जाएगा और सुबह उड़ते ही ये जो पानी है आप किसी पौदे में डाल दे इससे जो है नेगटीव उर्जा आप से दूर हो जाएगी तो दोस्तो अगर आप कोई हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलेगा धन्यवाद